अगर हम किसी कंटेनर में Hydrogen रखकर उसके थ्रू इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज को पास कराते हैं या फिर इसे किसी भी टाइप की एक्सटर्नल एनर्जी देते हैं तो इसके जो atoms हैं वो एमिट करते हैं कुछ सर्टेन फ्रीक्वेंसीज के Electromagnetic Radiations. तभी इसके spectrum में हमें देखने को मिलती हैं कुछ सर्टेन फ्रीक्वेंसीज की लाइंस, और इसी तरह के spectrum को हम बोलते हैं line spectrum. और क्योंकि ये जो spectrum है ये Hydrogen के atom के थ्रू बन रहा है, इसलिए इसे हम बोलेंगे line spectrum of hydrogen. अब इसी बेसिस पे इसकी जो डेफिनेशन होगी वो होगी, it is a type of line spectrum of electromagnetic radiation that is emitted by a hydrogen atom when it returns from an excited state to its ground state. यानी कि सिंपली जब हम एक Hydrogen atom को किसी भी टाइप की एक्सटर्नल एनर्जी देते हैं तो वो excited state में चला जाता है और फिर उसे ground state में वापस आने के लिए उस एनर्जी को रिलीज करना पड़ता है जो उसने एब्जॉर्ब किया था। और उन्हीं सर्टेन फ्रीक्वेंसीज की एनर्जी से जो spectrum बनता है उसे ही हम बोलते हैं line spectrum of hydrogen. ठीक है, समझे बात को? तो चलो अब ये तो समझ आ गया कि line spectrum of hydrogen किसे कहते हैं। तो चलिए अब ये जानते हैं कि इन Hydrogen spectral lines को डिस्कवर किसने किया था। तो इन लाइंस को डिस्कवर किया था एक स्विस मैथमेटिशियन और फिजिसिस्ट ने, जिनका नाम था जोहान जैकब Balmer. इसलिए हम इन Hydrogen के spectral line के कलेक्शन को Balmer Series भी बोलते हैं। और इन्होंने इन लाइंस को डिस्कवर करने के साथ-साथ एक ऐसा फॉर्मूला भी दिया था जिसके थ्रू हम इन लाइंस के वेव नंबर को फाइंड आउट कर सकते हैं। अब जिन लोगों को नहीं पता कि वेव नंबर क्या होता है तो वो बस इतना समझ लें कि the wave number is the number of waves present in one unit length, और इसकी जो यूनिट होती है वो होती है सेंटीमीटर। यानी कि सिंपली बताऊं तो वन सेंटीमीटर में कितने वेव्स प्रेजेंट होंगे उसी को हम उसका वेव नंबर बोलेंगे। और ये वेव नंबर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उस रेडिएशन के फ्रीक्वेंसी से और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है उस रेडिएशन के वेवलेंथ से। ठीक है, समझे बात को? तो अब जो फॉर्मूला Balmer साहब ने दिया था वो था one lakh nine thousand six hundred seventy seven multiplied by one divided by two square minus one divided by n square per centimetre. तो अब यहाँ पर इसमें जो n की वैल्यू होगी वो होगी थ्री, फोर, फाइव, सिक्स और इसी तरह से इन्फिनिटी तक कोई भी नंबर हो सकता है। बट यहाँ पर अब ये सवाल आता है कि ये जो वैल्यूज़ हम यूज़ कर रहे हैं n के जगह पे, ये हम कौन से कंडीशन में किस नंबर को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हम n के जगह पे थ्री को तब यूज़ करेंगे जब हमें इस hydrogen spectrum के फर्स्ट लाइन का वेवलेंथ निकालना हो, और n के जगह पे फोर को तब यूज़ करेंगे जब हमें इस सेकेंड लाइन का वेवलेंथ निकालना हो, फाइव को तब यूज़ करेंगे जब इस थर्ड लाइन का निकालना हो, सिक्स को तब यूज़ करेंगे जब इस फोर्थ लाइन का निकालना हो, एंड सो ऑन। और जब इसके वैल्यूज़ को पुट करके हम इसे सॉल्व करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा वो इनके वेवलेंथ्स का रेसिप्रोकल होगा। यानी कि सिंपली हम बोल सकते हैं कि the reciprocal of wavelength is equal to wave number. इसलिए हम यहाँ पर इस वेव नंबर के सिंबल के जगह द रेसिप्रोकल ऑफ वेवलेंथ यानी कि वन बाई लेमडा भी लिख सकते हैं। तो अब आगे चलकर और भी अलग-अलग साइंटिस्ट ने इस तरह के और भी अलग-अलग सीरीज को खोज निकाला, जैसे कि Lyman ने एक सीरीज निकाला था जो कि अल्ट्रावायलेट रेंज में आता था और इसे कहा गया था Lyman सीरीज। और इसी तरह से इंफ्रारेड रेंज में भी साइंटिस्ट ने बहुत सारे सीरीज को डिस्कवर किया था, जैसे कि Paschen ने डिस्कवर किया था Paschen सीरीज को, Bracket ने डिस्कवर किया Bracket सीरीज को, और भी इसी तरह से बहुत सारे साइंटिस्ट्स ने डिफरेंट सीरीज को डिस्कवर किया था। ठीक है, यहाँ तक समझ गए। तो अब सबसे लास्ट में एक और साइंटिस्ट आए जिनका नाम था योहानस रॉबर्ट Rydberg. अब आप इसे Rydberg की जगह Rydberg भी पढ़ सकते हैं, दोनों ही सही है। तो इन्होंने एक ऐसा फॉर्मूला फाइंड आउट किया था जो कि इन सारे सीरीज के लाइंस पे अप्लाई हो सकता था उनके वेव नंबर्स फाइंड आउट करने के लिए। यानी कि सिंपल भाषा में बोलूं तो Balmer ने जो फॉर्मूला दिया था वो बस विजिबल spectrum यानी कि बस Balmer सीरीज के ही लाइंस का वेव नंबर फाइंड आउट कर सकता था। बट वहीं Rydberg ने जो फॉर्मूला दिया था उसका यूज करके हम Balmer सीरीज के साथ-साथ जो बाकी के अलग-अलग सीरीज बन रहे हैं जो कि हैं Lyman series, Paschen series, Brackett series और भी बहुत सारे सीरीज हैं आगे जो कि डिस्कवर हुए थे, उन सारे सीरीज के लाइंस का वेव नंबर भी हम इस Rydberg के फॉर्मूला के थ्रू फाइंड आउट कर सकते थे। अभी जो फॉर्मूला था ये था वेव नंबर यानी कि one by lambda equal to one lakh nine thousand six hundred seventy seven, जो कि सेम नंबर है जो कि हमें Balmer के फॉर्मूला में देखने को मिला था, उसमें multiplied by one by N one square minus one by N two square per centimetre. ये था Rydberg का फॉर्मूला। तो अब हमें फॉर्मूला तो मिल गया, बट यहाँ पर इस एन वन और एन टू की वैल्यू क्या होगी? तो यहाँ पर जो एन वन है वो रिप्रेजेंट करेगा कि ये जो spectral lines हैं ये कौन से सीरीज से बिलोंग करती हैं, यानी कि जिन लाइंस का हमें वेव नंबर फाइंड आउट करना है अगर वो Lyman सीरीज से बिलोंग करती हैं तो इस एन वन की जो वैल्यू होगी वो होगी वन, और इसी तरह से अगर हमें Balmer Series में से किसी लाइन का वेव नंबर फाइंड आउट करना है तो क्योंकि ये Balmer Series सेकंड नंबर पे आता है, इसलिए इस कंडीशन में n1 की वैल्यू होगी 2 और सिमिलरली Paschen Series के लिए वैल्यू होगी 3, Bracket सीरीज के लिए 4, उसके बाद जो सीरीज आएगी उसके लिए 5, उसके बाद जो सीरीज आएगी उसके लिए 6 एंड सो ऑन। और अब वहीं दूसरी तरफ जो n2 है वो रिप्रेजेंट करेगा कि वो कौन सी सीरीज की कौन सी लाइन है। अब यहाँ पर एक और चीज़ आप ध्यान से सुनना कि यहाँ पर स्टार्टिंग में जो हम n2 की वैल्यू को पुट करते हैं वो करेंगे हम n1 प्लस वन के फॉर्म में, समझे? वो करेंगे हम n1 प्लस वन के फॉर्म में, यानी कि n1 में ही हम 1 जोड़ देंगे तो वो n2 की वैल्यू आना स्टार्ट हो जाएगी। अब बता रहा हूँ कैसे आना स्टार्ट होगी। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम इस Balmer Series के इस थर्ड लाइन का वेव नंबर निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर हम सबसे पहले इस फॉर्मूला को पुट करेंगे, राइट? फिर n1 की वैल्यू डालेंगे जो कि होगी 2, क्योंकि जो Balmer Series है वो सेकेंड नंबर पर आता है, इसलिए यहाँ पर हम 2 डालेंगे। अब जो n2 की वैल्यू होगी वो क्या होगी, मैंने क्या बताया था, वो होगी n1 प्लस वन। अब हमने n1 की वैल्यू डाली थी 2, तो उसमें 1 ऐड कर देंगे तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा 3। बट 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 ये जो 3 है ये इस सीरीज के फर्स्ट लाइन की वैल्यू है। ध्यान से सुनना, ये इस सीरीज के फर्स्ट लाइन की वैल्यू है। अब अगर हमें और आगे के लाइंस की भी वैल्यू चाहिए तो हम सिंपली 1 1 और ऐड करते जाएंगे, हम जितने भी लाइंस आगे बढ़ेंगे। इट मीन्स कि इस सेकेंड लाइन की जो वैल्यू होगी वो होगी 4, फिर थर्ड लाइन की होगी 5। तो यहाँ पर इस इक्वेशन में हम n2 की जगह 5 पुट करेंगे, फिर इसे सॉल्व कर देंगे तो इस Balmer Series के थर्ड लाइन का वेव नंबर हमें मिल जाएगा। और ये जो वेव नंबर हमें मिलेगा इस थर्ड लाइन का, ये इस थर्ड लाइन के वेवलेंथ के रेसिप्रोकल होगा, समझे? और इसी तरह से हम बाकी सारे सीरीज और उनके लाइंस की वैल्यूज पुट करके उनका वेव नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं। समझ में आई बात? तो चलिए अब लास्टली कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड। तो जो फर्स्ट पॉइंट है वो है कि एक Balmer Series ही ऐसा सीरीज है जो कि Electromagnetic spectrum में विजिबल रीजन में आता है, यानी कि बस इसी Balmer Series को ही हम अपने नेकेड आइज से देख सकते हैं। फिर जो सेकंड पॉइंट है वो है कि ये जो वैल्यू है one lakh nine thousand six hundred seventy seven पर सेंटीमीटर, जो कि Balmer और Rydberg दोनों के फॉर्मूलाज में यूज हुआ है, इस वैल्यू को हम बोलेंगे Rydberg constant. तो अब जो थर्ड एंड लास्ट पॉइंट है वो है कि जो Balmer और Rydberg थे उन्होंने प्रॉपर फॉर्मूलाज तो दिए थे, बट कोई प्रॉपर एक्सप्लेनेशन नहीं दिया था इस line spectra के बारे में। बट फिर आगे जाके एक मॉडल आया जो कि था बोर्स एटॉमिक मॉडल, जिसको यूज करके इन line spectrum का भी एक्सप्लेनेशन हमें मिल गया। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसी बोर्स एटॉमिक मॉडल के बारे में पढ़ेंगे।